सभी बच्चों को जय हिंद, वंदे मातरम। मैं पूनम NiK education में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। जैसा कि आपको पता है कि यू के टॉपिक हैं, उससे जो प्रश्न बनेंगे तो आपको जो आपका थ्योरिकल टॉपिक होगा उसमें कुछ आपकी थ्योरी पढ़ाई जाएगी और इसके बाद आपको एमसीक्यू क्वेश्चन करवाए जाएंगे, ठीक है। जो आने के संभावना है या जो आए हुए क्वेश्चन है, इन सभी के आपको एमसीक्यू क्वेश्चन कराए जाएंगे। सो सबसे पहले मेरे चैनल को NiK education को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करते रहें और मिले, ठीक है बेटा। तो यहाँ हम लोग देखते हैं यूपी पेट में आने वाली हिंदी के हैं। तो यहाँ आपने देखा कि यूपी पेट में आपने इससे पहले जो पेपर हुआ था उसका पैटर्न देखा होगा बेटा। तो उसमें आपके vilom shabd पूछे जाते हैं। आपको ऐसे एकदम उसका vilom shabd कहने के लिए तो हजारों vilom shabd होते हैं, क्या हजारों याद किए जा सकते? नहीं बेटा, आपको कुछ याद किए जा सकते और कुछ आपको समझे जा सकते हैं। जैसे कि इसका कुछ ये होता है कि अगर ये शब्द हमारा किस प्रकार का है तो vilom shabd उसका कैसा होना चाहिए बेटा। तो ये ध्यान रखना कि हम लोग आज vilom shabd के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में बात करेंगे? vilom shabd के, ठीक बेटा। vilom shabd, जैसा कि आपको सबको पता है, विलोम का मतलब होता उल्टा, ठीक है। जैसे आपने दिन कहा तो दिन का उल्टा क्या होता है? रात होता है, सबको पता है vilom shabd, ठीक। लेकिन कभी-कभी इसको vilom shabd ना कह के दूसरा शब्द कह देते हैं, दूसरा ये कह देते विपरीतार्थी शब्द, ठीक है। तो अब विपरीतार्थी शब्द लिखा हो तब भी यही बताया जाएगा, क्या? vilom shabd। या फिर लिखा हो प्रति प्रतिलोम शब्द, मतलब कोई एक शब्द है उसका प्रतिलोम शब्द क्या है, तो प्रतिलोम कहा जाए, विलोम कहा जाए, विपरीतार्थी कहा जाए, इंग्लिश में इसको अपोजिट कहते हैं। तो ये शब्द हमारे सभी उल्टे शब्दों के लिए प्रयोग किए जाते हैं। जैसे आपने कहा अच्छा, तो अच्छा हमारा अच्छा है, इसका उल्टा क्या हो सकता? बुरा, ठीक है। तो ऐसे बहुत से शब्द होते हैं सरल से, तो इनमें से कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनका vilom shabd आपके परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो यहाँ हम लोग ये ध्यान देंगे कि हिंदी में दो प्रकार के शब्द होते हैं, तत् तत्सम और तद्भव। होते तो कई प्रकार के, लेकिन इस तरह से शब्द तत्सम और तद्भव भी होते हैं। तो यहाँ आपके तत्सम तद्भव का आपका जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि अगर शब्द आपका तत्सम में होगा तो उसका विपरीत अर्थात vilom shabd भी तत्सम में ही होना चाहिए। पहला पॉइंट, ठीक है। यदि शब्द हमारा तद्भव में है, शब्द किसमें है? तद्भव में है, तो उसका विलोम शब्द भी तद्भव में ही होना चाहिए, ठीक बेटा। तो ये दो बातें हो गई। या फिर शब्द जिस प्रकार का होता है तो विलोम शब्द भी उसका उसी प्रकार का होता है। यदि शब्द इंग्लिश से संबंध रखता है तो उसका विलोम शब्द भी इंग्लिश से ही संबंध रखने वाला होता होगा, ठीक। कहने को उसके अपोजिट तो बहुत शब्द होते हैं, लेकिन हिंदी में आपका सही वही होगा कि तत्सम शब्द है तो विलोम शब्द भी उसका तत्सम ही होना चाहिए। जैसे कि, जैसे कि आपका मीठा, मीठा सादा शब्द है तद्भव, तो मीठा का क्या हो गया? कड़ुआ, ठीक है। लेकिन मिष्ठान कह दें, क्या कह दें? मिष्ठान कह दें, तो ये तत्सम शब्द है, तो इसका तद्भव भी तीक्ष्ण, मतलब कि एक तत्सम शब्द भी होगा, ठीक। तो ऐसे ही आपसे विलोम शब्द कहा जाए या विपरीतार्थी कहा जाए या प्रतिलोम कहा जाए बेटा, तो इसमें से हम लोग कुछ सरल शब्द इस प्रकार के होते जो माइंड में थीम बनी रहती जिनकी कि हाँ इनका ये होता है, या फिर एक बार सरसरी निगाह से देख लेंगे कि इसका ये होता, वीडियो को आराम से, फिर उसके बाद हम लोग इसके और सभी टॉपिकों के एमसीक्यू जरूर करेंगे, उसमें आपको बताएंगे कि कैसे प्रश्न आते हैं, ठीक। तो यहाँ पे आपका पहला हम लिख रहे हैं, आप केवल जिस जो आपको आता है वो आप देखते जाना, जो नहीं आता है उसका आप नोट करते जाना, ठीक है। उसको आप क्या करेंगे, नोट करते जाएंगे, जिससे कि आप जब कभी इसको दोबारा से देखना चाहें तो आप अपने नोट से देख सकते हैं और इसको याद कर सकते हैं बेटा। राजा, राजा का अपोजिट या विलोम शब्द रंक होता है। क्या होता है? राजा का रंक होता है। राजा सब समझते हैं रंक गरीब, ठीक। राजा का अपोजिट गरीब, रंक, ठीक है। गरीब नहीं कहेंगे, अब ऐसे ही होता है, राजा का रंग का मतलब गरीब होता है, लेकिन राजा का अपोजिट रंक ही होगा, ना कि गरीब होगा, ठीक। ऐसी तरह से, इसी तरह से जैसे शब्द है प्रातः, शब्द क्या है? प्रातः, तो अपोजिट होगा सायं। बेटा क्या होगा? सायं। प्रातः माने सुबह, अगर सुबह लिखा होता तो विलोम शब्द शाम कहते हैं। क्या कहते हैं? शाम कहते हैं, ठीक है। प्रातः लिखा है इसलिए सायं कहेंगे। तो इसी तरह के शब्द को आपको देखना है। आपका विलोम शब्द लिखा है कड़वा, क्या लिखा है? कड़वा, कड़वा, ठीक है। वा बनाते हैं, आ भी बन जाएगा और वा भी बन जाएगा, तो यहाँ पे वा बनाते हैं कड़वा। तो देखो कड़वा क्या है? कड़वा आपका तद्भव शब्द है, तो इसका अपोजिट भी तद्भव होगा मीठा, ठीक। कड़वा का मीठा। आगे देखेंगे अतिवृष्टि, अति अतिवृष्टि, अति वृष्टि, ठीक है, अतिवृष्टि। अतिवृष्टि का मतलब अधिक वृष्टि का मतलब वर्षा, अधिक वर्षा। तो कम वर्षा नहीं कह सकते, इसको ही तत्सम में कहेंगे अनावृष्टि, ठीक, अनावृष्टि। आप चाहे तो विसर्ग लगा सकते हैं क्योंकि ये विसर्ग के साथ सही होता है। आगे देखेंगे ग्रामीण, ग्रामीण का अपोजिट अर्थात विलोम शब्द क्या होगा? ग्रामीण का विलोम शब्द हो जाएगा नागरिक। क्या होगा बेटा? ग्रामीण का विलोम शब्द नागरिक हो जाएगा। आगे देखते हैं उग्र, क्या लिखा? उग्र, ठीक, उग्र का हो जाएगा। उग्र का मतलब होता है कोई चीज में एकदम क्रोध से भरा हुआ, ठीक, उग्र का मतलब क्रोध से भरा हुआ। अपोजिट हो जाएगा सौम्य, सौम्य, ठीक, सौम्यता जिसमें नम्रता इस तरह का भाव हो उसे सौम्य कहते हैं। उग्र का क्रोध से, गुस्सा से भरे हुए भाव को उग्र कहते हैं, ठीक। आगे देखेंगे छीड़, छीड़, ठीक है, छीड़ का मतलब होता है कमजोर। छीड़ का मतलब क्या होता है बेटा? कमजोर। तो इसका मतलब होता है पुष्ट। पुष्ट का मतलब हष्ट-पुष्ट ताकतवर। छीड़ का मतलब कमजोर, पुष्ट का मतलब हष्ट-पुष्ट ताकतवर, ठीक। चतुर यहाँ पे दिखाई दे रहा है आप लोगों को, चतुर, चतुर का अपोजिट उल्टा मूर्ख, चतुर का विलोम शब्द मूर्ख, ठीक। अब देखा आपने छीड़ तत्सम था तो विलोम शब्द भी तत्सम में, और जो भी जैसा शब्द होता है तो विलोम शब्द भी उसका उसी प्रकार से होता है। खल का मतलब होता है, खल का क्या मतलब होता है बेटा? खल का मतलब होता है दुष्ट, खल का मतलब दुष्ट, तो इसका अपोजिट होता है सज्जन। क्या होता है? सज्जन। सज्जन का मतलब अच्छे लोग। ये शब्द लिखे हैं, ये इसके विलोम शब्द लिखे हैं, ठीक है, ये शब्द लिखे हैं, ये विलोम लिखे हैं, ये शब्द लिखे हैं, फिर से सुनना, ये विलोम लिखे हैं क्योंकि हमने ऊपर लिखा नहीं, लेकिन आपको बता दिया कि कोई शब्द का विलोम, विपरीतार्थी, प्रतिलोम सब इसी को कहते हैं। आगे आ जाओ, वक्र, क्या लिखा हो? वक्र लिखा हो। वक्र का मतलब क्या होता है? वक्र का मतलब टेढ़ा होता है। वक्र का मतलब टेढ़ा होता बेटा। तो इसको हम सीधा नहीं कह सकते क्योंकि सीधा हमारा सीधा तद्भव शब्द हो जाएगा, हमें चाहिए तत्सम। तो वक्र का रिज्जु होता है, क्या होता है? रिज्जु। तो इसी तरह से जैसे आपने देखा खल है, उग्र है, अतिवृष्टि है, वक्र है, ऐसे ही प्रश्न टेट, सुपर टेट, पेट या फिर किसी भी वनडे एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो वही आपको बताया जा रहा है। आगे देखेंगे अमृत।
अमृत का सभी जानते हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रही हूं कि विष कैसा लिखा जाएगा, ठीक। अगर इसका सा और किसी प्रकार से बना दिया तो वो आपका ऑप्शन गलत हो सकता है। आगे देखेंगे ग्रास, ग्रास, ठीक। अब ग्रास का अपोजिट, ग्रास का vilom shabd क्या होता है, ध्यान से सुनेंगे, ये महत्वपूर्ण है। ग्रास, ग्रास का होता है, ग्रास का मतलब पकड़ना, ठीक है, सॉरी, ग्रास का मतलब सही है, ग्रास का मतलब किसी को पकड़ना और मोक्ष का मतलब किसी को मुक्ति दे देना, खोल देना, ठीक। मोक्ष का मतलब मुक्ति दे देना, ठीक है। आगे देखते हैं प्रथु, प्रथु ऐसे शब्द आपको मिलेंगे। प्रथु का vilom shabd पूछा जाएगा। प्रथु का मतलब मोटा, तो यहाँ तनु होता है, तनु का मतलब पतला, ठीक। तो vilom shabd देखना, प्रथु में पतला भी लिखा होगा, प्रथु का मतलब मोटा तो पतला हो सकता था, लेकिन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि प्रथु तत्सम है तो vilom shabd भी, विलोम भी तत्सम में होना चाहिए बेटा, प्रथु तनु, ठीक। आगे देखेंगे वसंत, वसंत, वसंत का vilom shabd क्या होता है? पतझड़। क्या होता है? पतझड़। वसंत ऋतु होती है और पतझड़ उस टाइम पत्ते झड़ जाते हैं, तो बसंत का मतलब पतझड़, अपोज, अपोजिट हो गया। प्रेम, प्रेम का सभी को पता है, घृणा ये नहीं बताना पड़ेगा, प्रेम का विलोम घृणा, ठीक है। भाग्य का, भाग्य का विलोम क्या होता है? भाग्य का विलोम क्या होता है? कर्म। देखो सब लोग कहते हैं भाग्य के भरोसे कर्म, ठीक, कर्म करो, तो भाग्य का अपोजिट vilom shabd कर्म होता है। आगे देखेंगे सुंदर, सुंदर, एक बार वीडियो को देख लेंगे आप तो आपको ये सब याद हो जाएंगे, ठीक है। कुरूप, सुंदर अच्छा लगने वाला, कुरूप बुरा लगने वाला, ठीक है। आगे देखेंगे सुकर, सुकर, सुकर तो क्या हो जाएगा? दुष्कर। क्या हो जाएगा बेटा? दुष्कर हो जाएगा, ठीक है। तो सुकर, सु माने अच्छा करने वाला, करने वाला, अच्छा करने वाला, दुष् माने बुरा, कर माने करने वाला, बुरा करने वाला। इधर पे दिखाई दे रहा है, अच्छा देख लेते हैं आपको कहाँ कहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक। तो यहाँ पे इतना आपने देख लिया, एक और लिख देते हैं यहाँ पे संपत्ति, संपत्ति विलोम विपत्ति, ठीक है। संपत्ति का मतलब अच्छे, अच्छा समय, विपत्ति का मतलब बुरा समय, ठीक। संपत्ति का मतलब अच्छा समय, विपत्ति का मतलब बुरा समय। एक बार थोड़ा सा रिवीजन करते हैं। राजा रंक, ठीक है बेटा, राजा रंक, प्रातः सायं, कड़ुआ मीठा, अतिवृष्टि अनावृष्टि, अतिवृष्टि अनावृष्टि, ग्रामीण नागरिक, उग्र सौम्य, क्षीण पुष्ट, चतुर मूर्ख, खल सज्जन। ये क्या लिखा है? खल लिखा बेटा, खल सज्जन, ठीक है। वक्र, ऋजु, अमृत, विष, ग्रास, मोक्ष, प्रथु तनु, इसे याद रखेंगे प्रथु तनु, ठीक है। वसंत, पतझड़, प्रेम, घृणा, भाग्य, कर्म, सुंदर, कुरूप, सुकर, दुष्कर, संपत्ति, विपत्ति, ठीक। तो मैंने आपको बताया कि यदि शब्द हमारा तत्सम का है तो विलोम भी तत्सम का ही होगा, शब्द तद्भव का है विलोम भी तद्भव का होगा, ठीक बेटा। यहाँ पे बहुत ज्यादा ये कठिन नहीं होते हैं, एक बार इनको थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, जैसे पृथु है, अतिवृष्टि है, इस प्रकार के शब्दों में, बाकी तो सब आपको पहले से याद होते हैं। तो आप चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके आगे अभी हम कुछ और लिखते हैं यहाँ पे, तो उनको भी देख लेंगे, ठीक है। कुछ आने वाले इस प्रकार से आ जाते कभी-कभी, तो देखते हैं आगे। और जैसे लिखा हो, अगला शब्द है स्थावर। क्या शब्द है? स्थावर, ठीक। ये आया हुआ क्वेश्चन है। स्थावर का विलोम होता है जंगम, जंगम, ठीक है। स्थावर कुछ स्थायी से संबंधित है, जंगम चलता फिरता हुआ किसी को उसको जंगम कहते हैं। अगला देखेंगे ह्रस्व, जैसा कि बता चुके, इसका विलोम दीर्घ होता है। ह्रस्व का मतलब छोटा, इसका बड़ा, ठीक। तो अगर छोटा लिखा हो उसका विलोम से पूछा जाए तो बड़ा बताएंगे, ह्रस्व लिखा हो तो बड़ा नहीं कहेंगे, क्या कहेंगे बेटा? दीर्घ कहेंगे। आगे देख लेंगे स्थूल, स्थूल का विलोम सूक्ष्म होता है। क्या होता है? स्थूल का विलोम सूक्ष्म होता है। आगे देखेंगे <clears throat> राग, राग का द्वेष होता है, ठीक है। राग का क्या होता है? राग का मतलब प्रेम और द्वेष का मतलब घृणा, ठीक। रिक्त, रिक्त का पूर्ण विलोम होता है। रिक्त का मतलब खाली, पूर्ण का मतलब भरा, ठीक है। रिक्त का मतलब खाली और पूर्ण का मतलब भरा। आगे देख लेते हैं मिट्टी, मिट्टी का विलोम ये आपसे पूछा जाता है, मिट्टी का सोना, ठीक। कहते सोना कीमती वस्तु, मिट्टी कम कीमती, ठीक है, फ्री में मिलने वाली चीज। आगे देख लेंगे निर्वात, निर्वात लिखा हो तो इसका प्रवात विलोम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? निर्वात का प्रवात हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो, अचेत, अचेत लिखा हो सचेत हो जाता है, ठीक है। ज्यादातर ऐसा आप थोड़ा सा देख लेना, अगर कहीं सु लिखा हो, क्या लिखा हो सु, तो उसके विलोम शब्द में दू वाला शब्द सही होता है, ठीक है, जैसे सुकर दुष्कर। अगर कहीं सा लिखा हो तो उसका विलोम आ होता है, आ का सा, सा का आ, सु का दू, दू का दू का सु, ठीक है। कभी कभी सु का कु भी हो जाता है, तो कु माने बुरा, सु माने सुंदर, वही है दू माने दुस माने बुरा, सु माने अच्छा। तो ऐसे कुछ शब्द होते हैं, उनसे हमें कभी थोड़ा बहुत अंदाजा लग जाता है बेटा। आगे देख लेते, अचेत का सचेत हो गया, आगे देख लो और क्या होता है। आगे देखो, अथ, क्या लिखा हो अथ, ये पूछा जाता है अथ, तो आप बताएंगे इसका विलोम इति होता है। अथ माने इस प्रकार, इति और, ठीक है। आगे आगे देखेंगे आदि, आदि माने प्रारंभ में और इसका अंत, ठीक है, इसका क्या होता अंत। अगर लिखा हो, अगर लिखा हो इति श्री, क्या लिखा हो इति श्री, ठीक है, इति श्री माने क्या होता है कि किसी चीज का अंत होना, ठीक है, इति श्री तो कर देते प्रारंभ, क्या कर देते बेटा प्रारंभ, ठीक है। इसी तरह से आपसे कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं दो चार जो आपको थोड़े से एक दो बार पढ़ने पड़ते हैं तो आपका सही हो जाता है। जैसे कि कृतज्ञ बहुत बार पूछा गया, कृतज्ञ, कृतज्ञ, ठीक है, कृतज्ञ, तो इसका विलोम शब्द होता है कृतघ्न, इस तरह से। अब देखो कृतज्ञ माने उपकार करने वाला, ठीक है, उपकार को मानने वाला, कृतघ्न उपकार को किए गए उपकार को ना मानने वाला, उपकार को मानने वाला और उपकार को ना मानने वाला, इस तरह होते हैं। आगे देखो प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष, परोक्ष, प्रत्यक्ष का मतलब, प्रत्यक्ष का मतलब सामने, ठीक, प्रत्यक्ष का मतलब सामने और परोक्ष का मतलब आपके पीठ पीछे, ठीक है, परोक्ष का मतलब पीठ पीछे। उपरितन, क्या लिखा हो उपरितन, उपरितन का मतलब ऊपर, ठीक है। अधस्तन, अधस्तन, अधस्तन का मतलब नीचे, जैसे लिखा हो उपर्युक्त, उपर्युक्त, ठीक है, उपर्युक्त लिखा हो तो इसका क्या हो जाएगा? उपर्युक्त माने ऊपर लिखे हुआ, उपरितन माने ऊपर, अधस्तन माने नीचे, लेकिन उपर्युक्त माने ऊपर लिखा हुआ, तो नीचे लिखे हुआ बेटा, तो क्या लिखते हैं उसको? अधोलिखित। नीचे वो क्या कहते हैं? अधोलिखित कहते हैं, ठीक है, अधोलिखित कहते हैं। आगे आ जाओ, दोषी, दोषी, ठीक है, निर्दोष, दोषी निर्दोष, दोषी दोष करने वाला, निर्दोष बिना दोष का, ठीक है। सर्द, सर्द, सर्द का मतलब ठंडा और गर्म का मतलब गर्म, ठीक। सर्द लिखा था तो इसका विलोम गर्म होगा, ठीक है। कृपण, यहाँ पे दिख रहा है बेटा, कृपण, कंजूस, इसका vilom shabd दानी, ठीक है, कृपण का दानी। निशीथ, ये आया हुआ प्रश्न है, यहाँ लिख दे रहे, निशीथ लिखा हो, निशीथ, तो vilom shabd क्या होगा? इधर पे दिख रहा है देखो, निशीथ का vilom shabd इधर पे, निशीथ का vilom shabd निशीथ मध्यान्ह, मध्यान्ह, ठीक है। निशीथ माने रात में, मध्यान्ह माने दिन में, ठीक। मध्य रात्रि, मध्य दिन, ठीक, मध्य रात्रि और मध्य दिन। तो इस तरह से आपने कुछ देखे यहाँ पे कि जो आपको थोड़े से कभी आए हुए हैं या फिर आने का कभी भी इसमें संभावना रहती है, इस तरह के आपको बताए गए, ठीक है। तो एक बार इनका भी रिवीजन करते हैं और आगे देखते हैं। जैसे कि स्थावर जंगम, ठीक, स्थावर जंगम, ह्रस्व दीर्घ, स्थूल सूक्ष्म, राग द्वेष, ठीक, राग द्वेष, रिक्त पूर्ण, रिक्त पूर्ण, मिट्टी सोना, निर्वात प्रवात, लगभग समान शब्द है। अचेत सचेत, अथ इति आदि अंत, आदि अंत, ठीक है। आदि का बच्चे नहीं कर पाते, आदि का मतलब होता प्रारंभ में, ठीक है, और अंत का मतलब अंत में। इति श्री प्रारंभ, इसका भी ऐसा समान है सब। कृतज्ञ कृतघ्न, इसको याद रखना। प्रत्यक्ष परोक्ष, उपरितन अधस्तन, उपरितन अधस्तन। उपर्युक्त अधोलिखित, दोषी निर्दोष, सर्द गरम, कृपण दानी, निशीथ मध्यान्ह, ठीक है। तो यहाँ आपने इस तरह से कुछ देखे, तो आप चाहें तो अभी मैं थोड़ा सा और आपको बता सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अभी आप स्क्रीनशॉट ले लें इसके।
यहाँ पे देख लेंगे, इति श्री का प्रारंभ भी हो सकता है या फिर श्री गणेश का पूछा जाए आपसे। श्री गणेश का मतलब क्या होता है? गणेश की आरती करते हैं और किसी कार्य को हम प्रारंभ करते हैं, मतलब तो वही है। लेकिन श्री गणेश लिखा हो तब भी इति श्री कहेंगे और प्रारंभ लिखा हो तब भी इति श्री कहेंगे। दोनों का मतलब शुरू करना और इसका मतलब खत्म करना, अंत करना, ठीक है। तो यहाँ आपको बता दिया, आगे देखते हैं और कुछ शब्द लेते हैं और vilom shabd बताते हैं। जैसे कि लिखा हो अर्वाचीन, ठीक, अर्वाचीन क्या लिखा हो? अर्वाचीन। कहने से ऐसा लग रहा है देखने से कि ये बहुत पुरानी बात होगी, ठीक है। इसका मतलब होता है नवीन और प्राचीन का मतलब आप समझते हैं, प्राचीन का मतलब पुराना। तो प्राचीन लिखा हो इसका अर्वाचीन करेंगे, ना कि प्राचीन का क्या कर देंगे। और नवीन भी हो सकता है लेकिन अर्वाचीन भी होता है, ठीक, प्राचीन का अर्वाचीन भी होता है। आर्द्र, आर्द्र इसका क्या होगा? शुष्क, ठीक है। आर्द्र का मतलब नम, शुष्क का मतलब सूखा। अगर लिखा हो नम तो सूखा करेंगे, ठीक है। आर्द्र लिखा है तो शुष्क कर देंगे, क्या कर देंगे? शुष्क कर देंगे। आगे देख लेते हैं, एड़ी, एड़ी बेटा सबको पता होता है, कहते एड़ी चोटी का क्या लगा दिया? परिश्रम लगा दिया आपने, मेहनत लगा दी, एड़ी और चोटी तक की पूरे शरीर से आपने मेहनत कर दी, ठीक है। कुसुम का उल्टा करेंगे, कुसुम का अपोजिट बताएँगे, ऐसे ही प्रश्न आते हैं। कुसुम का मतलब यहाँ फूल से नहीं है, ये बता रहे कुसुम का मतलब यहाँ कोमल से है और वज्र का मतलब कठोर से है, ठीक है बेटा। कुसुम का मतलब कोमल और वज्र का मतलब कठोर। आगे देख लेते हैं, विशेष लिखा हो, क्या लिखा हो? विशेष तो आपको पता होता है, इसका अपोजिट vilom shabd सामान्य होता है। विशेष बात होती है या फिर सामान्य बात होती है, दो प्रकार से हो सकती है। अगला निरामिष लिखा हो, निरामिष, निरामिष जिसमें मांस ना हो, ठीक है। समिस, समिस जिसमें मांस हो, मांस सहित, मांस रहित। जब भी कहीं सा और निर लिखा हो तो निर का मतलब रहित, सा का मतलब सहित, निर का मतलब रहित, सा का मतलब सहित, ठीक है। आगे देख लेते हैं, श्वेत श्वेत, सफ़ेद और श्याम काला, ठीक? सफ़ेद लिखा होता तो काला कर देते, वही बात, लेकिन श्वेत लिखा है तो काला नहीं हो सकता, इसका हो सकता श्याम हो सकता, क्या हो सकता? श्याम, ठीक? नूतन नूतन क्या हो जाएगा? पुरातन हो जाएगा। नूतन माने नया, पुरातन माने पुराना, ठीक है? नूतन माने नया, पुरातन माने पुराना। आगे देखेंगे, एक शब्द और लिख लेते हैं, पालक। पालक ये कोई खाने वाली पालक नहीं है ना, पालक की सब्ज़ी माने इसको, तो पालक माने पालन करने वाला, और संहारक इसका विलोम होता है, इसका मतलब मारने वाला, ठीक। पालक का अपोजिट क्या है? संहारक। पालक का मतलब पालन करने वाला और संहारक का मतलब संहार करने वाला, मारने वाला। यहाँ पालक, पालक मत समझ लेना, ठीक है। तो यहाँ पे हमने आपको बता दिए इतने, जैसा कि इसको एक बार देख लेते हैं। अर्वाचीन प्राचीन, ठीक, अर्वाचीन प्राचीन, आर्द्र शुष्क, आर्द्र शुष्क, एड़ी चोटी, एड़ी चोटी, कुसुम वज्र, कुसुम वज्र, विशेष सामान्य, विशेष का सामान्य, निरामिष सामिष, श्वेत श्याम, नूतन पुरातन, पालक संहारक। ऐसे बहुत vilom shabd हो सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इतने बताए गए। उम्मीद तो यही है कि इसमें से ये आने वाले vilom shabd आपको बताए गए हैं जो किसी न किसी आपके पेपर में आए हुए हैं, लेकिन इसके अलावा भी आपको एक एमसीक्यू क्वेश्चन करवाए जाएंगे, जिसमें आपका एक क्वेश्चन के माध्यम से चार चार पांच पांच क्वेश्चन और करवा दिए जाएंगे ऑप्शन के माध्यम से। तो वहां आपके कम से कम सौ पांच सौ एमसीक्यू vilom shabd से आपके सॉल्व हो जाएंगे, जो आपने कभी सुने होंगे या फिर देखे होंगे, पढ़े होंगे, तो वो आपका पेपर में सही हो जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ vilom shabd का ये वीडियो यहीं तक रखते हैं और इसके आगे हम इसके सबके आपको एमसीक्यू देंगे, तो उसमें आप जरूर देखना और इससे आपके ज्यादा से ज्यादा प्रश्न सही हो जाएंगे, सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। तो आज आपकी क्लास अपनी ओवर करते हैं और इसके अगले टर्म में आपको एमसीक्यू प्रश्न दिए जाएंगे। तो अच्छे लगा हो वीडियो आप वीडियो आपको तो लाइक शेयर कर दें, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो यहाँ आज के लिए इतना ही। सभी को जय हिंद, वंदे मातरम। सभी लोग स्वस्थ रहें, खुश रहें, मस्त रहें, ठीक है, ओके।